दोस्तों अगर आप यूवराज सिंग के फैन हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करे और हमारे यूट्यूब चानल को सब्क्राइब कर जसा कि आप लोग जानते हैं कि आगामी 23 मार्च से IPL का रंगारंग कारेकरम शुरू होने वाला है जिसका कि पहल मेच रॉयल चालेंज बैंगलो एवन चैन्नाई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएका यहां दोनों टीमें ही IPL की सबसे अधिक खतरनाक टीम मानी जाती हैं हाला कि हम सब जानते हैं कि 2018 हमें युवराज सिंग पंजाब की तरफ से खेल रहे थे लेकिन इस बार युवराज सिंग मुंबई इंडियन्स की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे आपको बता दें कि 2018 हमें पंजाब की तरफ से खेलते हुए युवराज सिंग का प्रद इतना ज्यादा खतरनाक हो गया कि फिर से भारतिय टीम इनको मौका देने के लिए मैन बना रही है। साथ ही युगराज सिंग के सभी फैंस को यह जानकर खुशी होगी कि इस साल IPL का तीसरा मुकाबला दिल्ली कैपिटल वा मुंबाई इंडियन्स के बीच खेलर जाएगा। सिंग नेट में प्रैक्चिस कर रहे थे तो उन्होंने कई लंबे-लंबे छक्ये लगा डाले जिसे देखकर रोहित शर्मा हैरान रहे गए। स्बस्क्राइण कि उन्होंने की बीचना फेलर जिसे देखकर कमा हमुश्यै ऑडाएगां